वैशाख मास महत्म्य पांचवा अध्याई ब्रम्हा जी का यम्राज को समझाना और भगवान विश्णु का उन्हें वैशाख मास में भाग दिलाना ब्रम्हा जी ने कहा यम्राज तुमने क्या आश्चर्य देखा है? क्यू तुम्हें खेद हो रहा है? भगवान गोविंद को एक बार भी प्रनाम कर लिया जाये तो वह सो अश्वमेध यगनों के अवभृतिस्नान के समान होता है यगन करने वाला तो पुना इस संसार में जन्म लेता है परन्तु भगवान को किया हुआ प्रनाम पुनर जन्म का हीतु नहीं बनता मुक्ती की प्राप्ती करा देता है जिसकी जिहवा के अग्रभाग पर हरी ये दो अक्षर विद्यमान है उसको कुरुक्षेत्र तीर्थ के सेवन अथ्वा सरस्वती नदी के जल में स्नान करने से क्या लेना है जो मृत्यु काल में भगवान विश्णू का स्मरन करता है वह अभक्ष भक्षन आदी से प्राप्त हुई पाप राशी का परित्याक करके भगवान विश्णू के सायुजय को पाता है क्योंकि भगवान विश्णू को अपना स्मरन बहुत ही प्रिय है, यमराज इसी प्रकार वैशाख नामक मास भी भगवान विश्णू को प्रिय है, जिसके धर्मको श्रवन करने मात्र से मनुष्य सब पापों से मुक्त हो जाता है, उसके अनुष्ठान में ततपर रहने वाल मनुष्य यदि मुक्ती को प्राप्त हो तो उसके लिए क्या कहना है, वैशाख मास में भगवान पुरुशोत्तम के नाम और यश्का गान किया जाता है, जिससे भगवान बहुत प्रसन्न होते है, पुरुशोत्तम स्रीहरी संपूर्न जगत के स्वामी और हमारे जनक है, य राजा कीर्तिमान वैशाख मास में उन्हीं भगवान के प्रियधर्मों का अनुष्ठान करता है, जिससे प्रसन्न चित्त होकर भगवान विश्नु, सदा उसकी सहाईता में स्थित रहते हैं, भगवान वासुदेव के भक्तों का कभी अमंगल नहीं होता, उन्हें जन्म, म प्रुत्यु जरा और व्याधी का भई भी नहीं प्राप्त होता, कार्य में नियुक्त किया हुआ पुरुष, यदि अपनी पूरी शक्ति लगाकर स्वामी के कार्य साधना की चेश्टा करता है, तो उतने से ही वा कृतार्थ हो जाता है, यदि शक्ति के बाहर का कार्य उप सुख का भागी होता है, जिसने उस प्रयोजन को स्वामी से निवेदन कर दिया है, उसके उपर ना तो कोई रुन है और ना पातक ही लगता है, अपने कर्तव्य पालन के लिए पूरा यतन कर लेने पर प्रानी का कोई अपराध नहीं रहता, यह कार्य तुम्हारे लिए अस संभव है, अथा इसके विशय में तुम्हें शोक नहीं करना चाहिए, ब्रम्हा जी के ऐसा कहने पर यमराज ने दीनवानी में कहा, तात मेनी आपके चरनों की सेवा से सब कुछ पा लिया, तब ब्रम्हा जी ने पुना समझाते हुए कहा, धर्मराज, राजा कीर्तिमान, विश्णु धर्म के पालन में तत पर है, चलो, हम लोग भगवान विश्णु के समीप चले और उन्हें सब बात बताकर पीछे उनके कथनानुसार कार्य किया जाएगा, वे ही इस जगत के करता धर्म के रक्षक और नियामक है, इस प्रकार यमराज को आश्वा संदेकर ब् उन्होंने सचिदानंद स्वरूप गुनातीत परमीश्वर विश्णु का स्तवन किया, ब्रह्माजी की स्तुती से संतुष्ट होकर भगवान विश्णु वहा प्रकट हुए, यमराज और ब्रह्माजी ने तुरंथी उनके चरनों में मस्तक जुकाया, तब भगवान महा व जब हो, आपके स्रेष्ठ भक्त राजा कीर्तिमान के शासनकाल में सब मनुष्य वैशाक धर्म के पालन में समलगन होकर आपके अविनाशी पद को प्राप्त हो रहे है, इससे यमपुरी सूनी हो गई है उनके ऐसा कहने पर भगवान विष्णु हस्ते हुए बोले, में लक्ष्मी को त्याग दूंगा, अपने प्राण, शरीर, स्रीवत्स, कौस्तुभुमनी, वैचेंती माला, श्वेत द्वीप, वैकुन्ठधाम, क्षीर सागर, शेशनाग तथा, गरुर्जी को भी छोड़ परन्तु अपने भक्त का त्याग नहीं कर सकूंगा, जिनोंने मेरे लिए सब भोगों का त्याग करके, अपना जीवन तक मुझे सोब दिया है, जो मुझ में मन लगाकर मेरे स्वरूप हो गए है, उन महाभाग भक्तों को मैं कैसे त्याग सकता हूँ, राजा कीर्तिमान को इस पृत्वी पर मैंने दस हजार वर्षों की आयू दी है, उसमें से आठ हजार वर्ष तो बीत गए, शेश आयू और बीत जाने पर उसे मेरा सायूज्य प्राप्त होगा, उसके बाद पृत्वी पर बेन नामक दुष्टात्मा राजा होगा, जो संपूर्ण वेदोक्त महाधर्मों का लोप कर देगा, उस समय वैशाखमास के धर्म भी छिन्न भिन्न हो जाएंगे, बेन अपने ही पाप से भस्म हो जाएगा, तत पश्चात में पृत्वी होकर पुन सब धर्मों का प्रचार करूँगा, उस समय लोगों में वैशाखमास के धर्म को भी प्रसिद्ध करूँगा, सहस्त्रो मनुष्यों में कोई ऐसा होता है, जो मुझ में अपने मन प्रान अर्पित करके, अपना सर्वस्व मुझे समर्पित कर दे और मेरा भक्त हो जाए, जो ऐसा होता है, वही मेरे धर्मों का प्रचार करता है, इस वैशाखमास में से भी में वैशाख धर्म में तत्पर रहने वाले महात्मा पुरुशों तथा राजा के द्वारा समय आनुसार तुम्हारे लिए भाग दिलाओंगा, लोक में जो कोई भी वैशाखमास का व्रत करेंगे, वे तुम्हें भाग देने वाले होंगे, उनके वैशाखमास में बताये हुए महाधर्म के पालन में, तुम कभी विग्ण न उपस्थित करना, यमराज को इस प्रकार आश्वासन देकर भगवान विश्णु वही अंतर्धान हो गए, ब्रम्हाजी भी अपने सेवकों के साथ सत्यलोख को चले गए, उनके बाद यमराज भी अपनी पुरी को पढ़ारे, वैशाख मास की पूर्निमा को पहले धर्मराज के उद्देश से जल से भरा हुआ घडा, दही और अन्न देना चाहिए, उसके बाद पितरों, गुरुवों और भगवान विश्णु के उद्देश से शीतल जल, दही, अन्न, पान और दक्षिना फल के साथ कासी के पात्र मे रखकर ब्रामहन को देना चाहिए, भगवान विश्णु की दिव्य प्रतिमा वैशाख मास की महत्मय कथा सुनाने वाले दीन ब्रामहन को देनी चाहिए, उस धर्मवक्ता ब्रामहन को अपने धन से भी पूजित करना चाहिए, राजा कीर्तिमान ने सब कुछ उसी प्रकार उन्होंने पृत्वी पर मनोवांचित भोग भोग कर शेशायू पूर्ण होने के पश्चात पुत्र पौत्र आदी के साथ स्री विश्णुधाम को प्रस्थान किया। के मुख से सुन रखी है। परन्तु इस समय आपने और ही बात कही है कि यह राजा जब वैकुन्ठवासी हो जाएंगे उसके बाद राजा बेन उत्पन्न होगा। समय की विपरीतता देखकर उसके अप्रमानिक होने की आशंका नहीं करनी चाहिए।